मेरे पड़ोस में रहने वाले सोनू के पापा को कुछ दिन पहले हार्ट अटैक हुआ था। सोनू के पापा की उम्र उस वक्त मात्र 48 साल थी और सोनू अभी स्कूल में पढ़ने वाला एक स्टूडेंट था। जब उसके पापा को हार्ट अटैक पड़ा तो उसे इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था आखिर वो करे क्या, किसके पास जाए, किसकी मदद ले। जब सोनू के पापा हार्ट अटैक से कराह रहे थे तब सोनू अपने पापा की हालत देखकर काफ़ी डरा और सहमा हुआ था। सोनू ने first aid देने के बजाय अपने रिश्तेदारों को कॉल करना शुरू किया। अफसोस की बात यह है, जितना वक्त सोनू ने अपने रिश्तेदारों को कॉल करने में बेकार किया, उतने वक्त में अगर वो अपने पिता को first aid देता तो शायद उनकी जान बच सकती थी। इसलिए हर एक व्यक्ति को पता होना चाहिए कि हार्ट अटैक के first aid में क्या करना ज़रूरी है। आइए इस वीडियो में जानते हैं कैसे हार्ट अटैक की स्थिति में आप एक व्यक्ति को first aid की मदद से कुछ वक्त तक सेफ और सुरक्षित रख सकते हैं। हार्ट अटैक के लक्षणों को नज़रअंदाज ना करें, एम्बुलेंस को कॉल लगाएं और अगर फिर भी एम्बुलेंस को आने में देर होती है तो आप अपनी या अपने पड़ोसी की गाड़ी लेकर तुरंत अस्पताल का रुख करें। इस बात का ध्यान रखें कि सिर्फ नज़दीकी अस्पतालों में ही जाएं। हार्ट अटैक की स्थिति में आपके पास ब्लड थिनर होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हार्ट अटैक खून गाढ़ा होने या फिर ब्लड क्लॉटिंग की वजह से होता है। आप डॉक्टर की सलाह से कोई भी ब्लड थिनर ले सकते हैं जो खतरे को कम करने का काम करती है। अगर आपको हार्ट अटैक का खतरा है तो आप अपने साथ नाइट्रोग्लिसरीन ज़रूर रखें। एम्बुलेंस का इंतज़ार करते वक्त आप इसको ले सकते हैं, जो आपको कुछ देर के लिए राहत पहुंचाने का काम करती है। अगर व्यक्ति बेहोश है तो उसे CPR देना शुरू करें। अगर हार्ट अटैक के बाद व्यक्ति सांस नहीं ले पा रहा है और उसकी नब्ज़ नहीं चल रही है तो एम्बुलेंस को कॉल करने के बाद उसे CPR दें। मरीज़ की छाती के बीचों बीच बहुत सख्ती से और तेज़ तेज़ दबाएं। एक मिनट में करीब 100 से 120 बार दबाने की कोशिश करें। ये एक ऐसी मशीन है जो कार्डियक अरेस्ट के दौरान व्यक्ति की हार्ट रेट को सामान्य बनाने में मदद करती है। ज़रूरत पड़ने पर यह मशीन दिल को खास तरीके की विद्युत तरंगें पहुंचाने का काम करती है, जिससे आपके दिल धड़कने की प्रक्रिया सुचारू रूप से चलती रहती है।